2018 की फिल्म KGF जिसे साल की सबसे बड़ी सूपर हिट फिल्म में से एक माना जाता है मैं बताई गई कोलार गोल्ड फील्ड की वास्तवी कहानी से अलग है साल 1871 ब्रिटिश सेना के एक रिटायर आइरिश सेनिक माइकल लाविल ने इस कोल माइन की खोज की लाविल ने अपना अधिकान समय आठिकल पढ़ने में बिताया और 1804 के एशियाटिक जर्नल के एक चार पेज के आठिकल को पढ़ने के बाद लाविल ऐसी यात्रा पर निकले जिसने अधता दुनिया की दूसरी सबसे गहरी और बड़ी सोने की खान कोलार गोल्ड फील्ड को जन्म दिया कोलार गोल्ड फील्ड की कहानी पहली वार 1799 में फैली जब ततकालीन शाषन टीपू सुल्तान अंग्रेजो द्वारा स्रीरंग पट्टम की लडाई में मारा गया लावेल ने चोल वंश के समय में कोलार गोल्ड फील्ड के सोने के बंडार की एफवाय सुनी थी जिसमें सोने का बंडार की मात्रा इतनी अधिक थी कि लोग अपने नंगे हाथों से खोद कर सोना निकाल लेते थे एक जांच के बाद लावेल ने निशकर्ष निकाला कि प्रतियक 120 पॉंड ये 56 किलो मिट्टी के लिए ग्रामीडों के कच्चे तरीकों का उप्योग करके सोने का एक 5 ग्राम का तुकड़ा निकाला जा सकता है और मशीनरी के इस्तिमाल से ये सोने के बड़े बंडार खोल सकता है दो साल से अधिक रिसर्च करने के बाद 1873 में लावेल ने वहां के ततकालीन महराज की सरकार से खोदने के लिए लाइसेंस की मांग की लावेल ने 2 फरवरी 1875 को कोलार में खनन के लिए 20 साल की लीज हांसिल कर भारत में आधोनी खनन के युक की शुरुआत की जैसी केजीएफ में संचालन आगे बढ़ा अंग्रेजों ने सोने की खोदाई तेच करने के लिए कोलार में एशिया के दूसरे और भारत के पहले बिजली पावर हाउस की योजना बनाई रॉयल इंजीनियर्स के अधिकारियों ने 1900 में कावेरी नदी में एक पावर हाउस बनाने के प्रस्ताव के साथ मैसूर महराज से संपर किया नियोर्क से सेंट्रल लक्ट्रिक कंपनी और स्विजयलेंड से आईशर वाईस को बिजली सईंतरन स्तापित करने के 148 किलोमेटर लंबे ट्रांस्मीशन का काम दिया गया ब्रिटेन अमेरिका और जर्मनी से आयातित मशीनरियों को हाथियों और घोडे द्वारा खीची जाने वाली गाडियों में ले जाया जाता था पाउर प्लांट लगने के बाद जल्द ही केजीएफ में मुम्बतियों और मिट्टी के तेल के लेंप को बल्बों से बदल दिया गया यहां तक कि बैंगलॉर और मैसूर के अलेक्ट्रिफिकेशन से पहले कोलार में 24 घंटे बिजली रहने लगी थी वर्ष 2000 तक भी भारत के कई राज्यों में बिजली कटोती का अनुभव किया जाता था जबकि 1902 में ही यानि 100 साल पहले ही केजीएफ में 24 घंटे बिजली आप उड़ती थी बिजली के 24 घंटा उपलपता और वहां के मौसम के अनुसार ब्रिटिस्ट इंजीनिरों और दुनिया भर के अन्य लोगों के लिए कोलार लिटोल इंग्लैंड बन गया था इंग्लैंड जैसे मौसम, बंगलो और क्लबों ने केजीएफ को एक ड्रीम डेस्टिनेशन बना दिया था और कई देशों के लोग कोलार के आसपास के इलाके जैसे बैंगलोर में परमानेंट बसने लगे थे जैसे ही केजीएफ में सोने का बंडार कम होने लगा और खुदाई को और गहरा किया जाने लगा प्रवाशियों ने कोलार छोड़ना शुरू कर दिया हालां कि आजादी तक प्रमुक पदों पर अंग्रेजों का कबजा था 1956 में जब केंदर सरकार ने सभी खानों को अपने कबजे में लेने का फैसला किया तो अधिकांश खानों का ओनर्शिप पहले ही राज सरकारों को सौब दिया गया था खुदाई में मजदूरों के काम करने की परिसानिया धीरे धीरे बढ़ने लगी और सोने की गुफाओं में तेज हवा को मशीनरी द्वारा भेजा जाने के बावजूद वहां का तापमान 55 डिगरी तक रहने लगा 2001 में कोलार गोल्ड फील्ड के खिलाफ बड़े पैमाने पर विरोध प्रदर्शन हुए विरोध प्रदर्शन का नेत्युत मुख्य रूप से केजी एफ कार खाने में श्रमिकों और उनके परिवारों ने किया जो बहतर काम करने की स्थिति उच्च मजदूरी और बहतर सुरक्षा उपायों की मांग कर रहे थे अने चरम पर यह दुनिया की सबसे बड़ी सोने की खदान थी हाला कि वर्षों से खदानों में काम करने की स्थिति खराब हो गई और श्रमिकों को लंबे समय तक काम करना पड़ा कम वेतन और असुरक्षित कामकाजी पर स्थितियों का भी सामना करना पड़ा श्रमिको की मांग यह भी थी कि सरकार उस नीजी कमपनियों से ख़दाने अपने हाथों में ले ले और उन्हें पट्टे पर चड़ा दे क्योंकि उनका मानना था कि कमपनियां उनका शोशन कर रही है और खानों में पर्याप्त निवेश नहीं कर रही है विरोत कई हफतों तक जारी रहा और सरकार ने अंतता हस्ता शेप किया श्रमिकों की कुछ मांगों पर सहमती व्यक्त की जिसमें मजदूरी में वृद्धी और सुरक्षा उपायों में सुधार शामिल था हाला कि मजदूर सरकार से ख़दानों को अपने कबजे में लेने की मांग करते रहे जिसे सरकार ने ठुकरा दिया और उन्हें कमपनिये चलाती रही लगभग 121 वर्षों के निरंतर खनन के बाद सोने के बंडार में गिरावट और उच परिचारन लागत के कारण के जीएफ खानों को अंतिता 2001 में बंद कर दिया गया था एक रिपोर्ट के अनुसार खुदाई लगभग 121 चाल चली और कहा जाता है कि इतने समय में 900 टन सोना यानि 9 लाग किलो सोना निकाला गया जो वर्तमान बजार मूली में लगभग 5 लाग करोण भारती रुपए के बराबर है भारत के सोने का उत्पादन का लगभग 95 परतीशत उत्पादन कोलार गोल्ड फील्ड से होता था जो कभी सोने की खदाने और गुफा हुआ करती थी आज पूरी तरह पानी से भर गई है और कई सरकारी कोशिशों के बावजूद उची लागत के चलते इसे फिर से चालू नहीं किया जा सका एक अनुमान के मताबित कोलार गोल्ड फील्ड से जित्ता सोना निकाला गया उससे कई गुना जादा सोना अभी भी वहां मौजूद है